Hey everyone, welcome to Unstoppable. I hope you are doing well guys. तो फाइनली यहाँ पे देखो तो उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन का यहाँ पे NOTIFICATION आ गया है, ऑफिशियली रूप से आ गया। आ, यहाँ पे आप देखोगे तो एक तारीख से आज से यानी कि फॉर्म भरना शुरू हो गया है और 29 जनवरी तक ये चलेगा, ठीक है ना। लास्ट जो सबमिशन डेट है वो 2 फरवरी 2024 तक का है। तो इसके ऊपर बातचीत करेंगे कैसे कैसे अप्लाई करना है, एडवर्टाइजमेंट में क्या है, ठीक है ना, यूजर इंस्ट्रक्शन क्या दिया गया, इन तमाम चीज़ों के ऊपर बातचीत करेंगे। सबसे पहले एक बार हम क्लिक करते हैं अप्लाई पे, और अप्लाई पे क्लिक करते हैं तो क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलता है वो चीज़ देख लेते हैं। देखो गाइस, पीसीएस परीक्षा 2024 का यहाँ पे लिखा हुआ है और 9300 से लेकर के चौंतीस हज़ार तीन सौ, आठ सौ का पे स्केल है। 21 साल जो लोअर एज है 21 साल है, मिनिमम एज आपका 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज आपका 40 साल होना चाहिए। इसमें भी आपको कुछ रियायतें वगैरह दिया जाएगा, लेकिन वो स्टेट स्पेसिफिक लोगों के लिए ही होगा, अदर स्टेट के बच्चों के लिए ये नहीं होता है। लेकिन 40 इयर्स बहुत होता है गाइस, ये दिया गया है। कैसे भरना है वो देख लो। तो चेक क्वालिफिकेशन एक बार देखते हैं और ऑथेंटिकेट विथ ओटीआर देखते हैं। तो ओटीआर पहले आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। ये अगर ओटीआर का रजिस्ट्रेशन नहीं करा है तो कैसे करना वो मैं बता दूंगा। देन ओटीआर फिल करने के बाद ही आप कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। तो पहले हम चेक क्वालिफिकेशन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे हमें कुछ पॉइंट्स देखने को मिलता है। देखो गाइस, जो भी अनरिजर्व कैटेगरी के जो लर्नर्स हैं उनको एक सौ पच्चीस रुपये लगेगा। देखो ये उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन का मुझे एक बहुत ही अच्छा लगता है ये बात कि ये लोग फी बहुत कम रखते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। हर व्यक्ति अफोर्ड कर सकता है, एप्लीकेशन फॉर्म डाल सकता है। वहीं पे आप अदर पीसीएस एग्जामिनेशन का आप ले लो, जो, जो कि मैं नाम नहीं लूंगा, you know very well, बहुत सारे ऐसे पीसीएस एग्जामिनेशन है, स्टेट का जो एग्जामिनेशन होता है जहाँ पे बहुत सारे पैसे लेते हैं वो लोग, इतना लेते हैं कि बहुत लोग पैसे की वजह से भी नहीं दे पाते हैं। फिर ओबीसी के लिए यहाँ पे एक सौ पच्चीस रुपये रखा गया है और जो अनारक्षित यानी कि सामान्य कोटि से हैं उनके लिए भी एक सौ पच्चीस रुपये ही रखा गया है। वहीं पे एस सी एस टी के लिए पैंसठ रुपये रखे गए हैं और जो भूतपूर्व सैनिक है उनके लिए भी पैंसठ रुपये रखे गए हैं। और उसके बाद पीएच दिव्यांगजन है, यहाँ पे दिव्यांग जन है उनके लिए पच्चीस रुपये रखे गए हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए भी एक सौ पच्चीस रुपये रखे गए हैं। तो फाइनल फी का आपने स्ट्रक्चर देख लिया है। तो ये था इसका एक क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया जो कि आपने देख लिया है। ओटीआर पे जब आप क्लिक करोगे, ऑथेंटिकेट विथ ओटीआर पे जब क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपका आ जाएगा, ठीक है ना। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे तो फिर ये कहेगा कि ओटीआर से आप क्या करो कि इसको वेरीफाई करो। तो यहाँ पे दो चीजें आएगा, you have complete your OTR registration, ठीक है ना, हैव यू मतलब कि क्या आपने ओटीआर फॉर्म भर रखा है। अगर आपने ओटीआर फॉर्म भर, भरा हुआ है और आपके पास ओटीआर फॉर्म का नंबर है तो आप यस पे क्लिक कीजिएगा। अगर नहीं आपने ओटीआर फॉर्म फिल करा है तो आप नो पे क्लिक कीजिएगा। तो मैं एक बार नो पे क्लिक करता हूं और दिखाता हूं कि कैसे होगा। जब नो, नो पे करोगे तो click here to get your OTR number, जब इस पर क्लिक करोगे तो आपको एक नए पेज पे लेकर के आ जाएगा, मतलब कि वेबसाइट आपको एक नए पेज पे आपको भेज देगा। ये पेज अभी ओपन हो रहा है, ठीक है ना। ये पेज जैसे ही ओपन होगा तो यहाँ पे लिख करके आएगा ई परीक्षा। ई परीक्षा वाला जो पोर्टल होगा, यानी कि ओटीआर का जो पोर्टल होगा, वहाँ पे आप अपना ओटीआर फिल करोगे। ओटीआर फिल करने के बाद फिर आप अगेन बैक आना एंड इस पे यस पे क्लिक करोगे तो गो कहने के लिए जाए, गो करेगा और फिर यहाँ पे आप अपना ओटीआर नंबर भरोगे जो कि आपको यहाँ से मिलेगा। ये वाला अभी पेज खुल रहा है, यहाँ से भरोगे तब ये आएगा। अब थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं कि आखिरकार ये NOTIFICATION में और कौन-कौन सी बातें दी गई है, इसके ऊपर जानना जरूरी है। तो यहाँ पे देखो तो NOTIFICATION में बहुत सारी बातें कही गई है, इन सारे बातों को एक एक करके देख लेते हैं, ठीक है ना। तो पहले हम देख लेते हैं कि NOTIFICATION में क्या-क्या बातें कहा गया है। एक मिनट गाइस, NOTIFICATION पहले हम चेकआउट कर लेते हैं ताकि सही रहे। ये देखो, ये रहा हमारा NOTIFICATION. तो यहाँ पे हम यूज़र इंस्ट्रक्शन पहले देख लेते हैं। यूज़र इंस्ट्रक्शन में क्या है, तो यहाँ पे यूज़र इंस्ट्रक्शन में आओगे तो दो है, एक हिंदी माध्यम में और आपका एक इंग्लिश माध्यम में आपका आएगा। यहाँ पे देखो ये ओटीआर वाला आ गया सेशन। तो ओटीआर में आपको साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे तीन चीज़ें मांगी मांगी जाएगी। फिलहाल में दो चीज़ें, आपका ईमेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए। जब इसको वेरीफाई कर लोगे तो फिर आपका फ़ोटो मांगा जाएगा, फिर आपका आधार कार्ड नंबर मांगा जाएगा, फिर आप नाम वगैरह सब कुछ भर के यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर लेना। करने के बाद आपको ओटीआर नंबर मिल जाएगा और ओटीआर नंबर मिलने के बाद जो कि आप यहाँ पे डालोगे तो फिर आप एप्लीकेशन फॉर्म पे आ जाओगे। सबसे पहले मेन जो इसके कुछ है इंस्ट्रक्शन है, इसको हम एक बार देख लेते हैं। तो process flow of the filling registration पे व्यू जब करोगे तो इस तरीके से आ जाएगा। जो स्लिप सिंपल है वो इस तरीके से आएगा। देखो यहाँ पे कैसे कैसे कहा गया है। तो पहली बात यह है कि आपके पास ओटीआर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ओटीआर का देखो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कितना ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। फिर आप नीचे आओगे, नीचे आओगे तो यहाँ पे देखो ये अप्लाई वगैरह कैसे करना है, ये सारी बातें दी गई है। तो हम एक एक करके आपको बताते हैं कि किस तरीके से करना है आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो आपने जैसे ही अपना ओटीआर नंबर फिल किया, प्रोसीड करना है अप्लाई बटन पे, फिर आपको क्लिक करना है, एक्सेप्ट करना है और इस तरीके से आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुल करके आ जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म में क्या-क्या चीज़ें होने वाला है वो मैं आपको दिखा दूँ एक बार दोस्तों। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले तो आपको अपना नाम डालना पड़ेगा। नाम डालोगे, डेट ऑफ बर्थ डालोगे, फिर फादर का नाम, मदर का नाम, फिर आपको ईमेल आईडी डालना है, यहाँ पे ईमेल आईडी आईडी डालना है। फिर यहाँ पे आप क्या डोमिसाइल हो यूपी का तो यस कर लेना, शादीशुदा हो या नहीं हो ये डालना है, जेंडर सेलेक्ट करना है। फिर आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल फिल करना है। अगर आप फ्रीडम फाइटर में अगर आपकी फैमिली कोई रहे हैं तो यस करो, नहीं तो नो कर दो। और बाकी ये सारी चीज़ें देख लो, स्किल वगैरह आपके पास है तो ये यस करना, अदरवाइज नो कर लेना, ठीक है ना। और यहाँ पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्लेयर का अगर कुछ मिला हुआ है तो यस करो, नहीं तो नो कर लो। इस तरीके से ये सब देख लेना। उसके बाद कौन से कैटेगरी से हो आप, सामान्य से हो, ओबीसी से हो, जनरल से हो, क्या हो, ये यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद होम डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है वो सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे दो चीज़ें दी जाएगी। ये चीज़ समझना आपको बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन वगैरह डालना है, आपका नंबर मार्क्स वगैरह आ जाएगा, रोल नंबर वगैरह आ जाएगा। फिर उसके बाद आप नीचे जब आओगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आप बैचलर डिग्री हो, तो आप जैसे ही आप बैचलर डिग्री अपना बताओगे तो आपसे यस पूछेगा, विद्यालय का नाम पूछेगा। फिर आपको अपना आ, कब आपका जो इशू हुआ है वो ईयर डालना है, फिर आपको अपना रोल नंबर डालना है, फिर इशूइंग जो डेट हुआ है वो आपको डालना है, ठीक है ना। पच्चीस सात दो हज़ार उन्नीस सौ तिरासी इसमें दिया गया है, वो ये मत डाल देना, आपको अपना वाला डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई करना है, अपडेट करना है, प्रीव्यू करना है। अपडेट करोगे, प्रीव्यू करोगे तो इस तरीके से हो जाएगा, सारा चीज़ आपका भरा हुआ आ जाएगा। फिर आप यहाँ से सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म करोगे और आपका फाइनल सबमिशन हो जाएगा, ठीक है ना। फाइनल सबमिट होने के बाद आपको क्या कर होगा वो सारी चीज़ें देख लो, एक बार बताता हूँ। उसके बाद आपके पास पेमेंट का ऑप्शन आएगा, पेमेंट का ऑप्शन आएगा, फिर आप यहाँ पे क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद ये आप आ, कैसे आप पेमेंट करना चाहते हो वो आप कर लोगे। तो यहाँ पे नो कर देना है, click yes you want to change the domicile, अगर आप अपना डोमिसाइल चेंज करना चाहते हो तो यस करो, अगर नहीं चेंज करना चाहते हो तो नो कर लो, ठीक है ना। और उसके बाद आगे बढ़ते जाओगे बढ़ते जाओगे, फिर पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना है, पेमेंट करना है। और इतने सारे मोड दिए गए हैं पेमेंट का, यूपीआई वगैरह भी है तो इसका इस्तेमाल करोगे, नेट बैंकिंग वगैरह है इसका इस्तेमाल करोगे और फाइनल आपका पेमेंट हो जाएगा। तो ये था हमारा प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन, कैसे करना वो करना है, ठीक है ना। ये वाला मैंने बता दिया। आप यहाँ पे फिलिंग डिटेल्स क्या है एप्लीकेशन का ये जरा देख लिया जाए। तो फिलिंग डिटेल्स में आप देखोगे तो इस तरीके से आपके पास खुल करके आ जाएगा। फाइनली यहाँ पे आपका पेमेंट हो जाएगा एक सौ पच्चीस रुपये का। फिर आपके पास से आपके ट्रांजेक्शन आईडी वगैरह आ जाएगा, उसके बाद सबमिट कर दोगे, हो जाएगा। देन उसके बाद आपको अपना फोटो डालना है, फोटो सिग्नेचर डालना है और फोटो और इसको प्रोसीड कर देना है फाइनल सबमिशन के लिए। फिर फाइनल सबमिशन हो जाएगा और यहाँ से आपको डिक्लेयर कर देना है, तो हो गया। फिर उसके बाद इस तरीके से आपका पेज खुल करके आ जाएगा, जहाँ पे आपका फोटो होगा, सिग्नेचर होगा, नाम होगा, पूरा डिटेल्स होगा, बैंक वगैरह का पूरा यहाँ पे डिटेल्स हो जाएगा। उसके बाद जो जो चीज़ें आपने फिल करा है वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। एंड देन फाइनली ये चीज़ें डाउनलोड करके अपने पास रख लेना है, ठीक है ना। तो ये हो गया। उसके बाद हम आते हैं यहाँ पे लास्ट वाला एप्लीकेशन फॉर्म में आ जाते हैं। तो एप्लीकेशन फॉर्म में आप आओगे तो इस तरीके से आप देखोगे तो ये सारी बातें कही गई है जो कि मैंने आपको बता दिया कैसे फिल वगैरह करना है, सब कुछ बता दिया है। इसके अलावा कोई भी डाउट रह जाए माइंड में तो वो पूछ लेना, ठीक है ना, घबराने की आवश्यकता नहीं है। कैसे कैसे ये करना था वो मैंने सारे बता दिए हैं। अब थोड़ा सा मैं बैक जाता हूँ और एक और इम्पोर्टेंट मुद्दे के ऊपर बातचीत कर लेते हैं, ठीक है ना।
और वो इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है, एडवर्टाइजमेंट क्या है इसका, वो एक बार व्यू कर लेते हैं। तो दिया, देखो यहाँ पे सैंपल प्रोसेस भी दिया गया है और यहाँ पे आपका इंग्लिश हिंदी दोनों में है, तो हम इंग्लिश वाला डाउनलोड कर लेते हैं। इंग्लिश वाले को डाउनलोड करोगे तो हाईलाइट किया गया है, ये आयोग के द्वारा ही हाईलाइट कर दिया गया है कि आपको सबसे पहले ओटीआर फिल करना पड़ेगा, ओटीआर नंबर डालना पड़ेगा, फिर आपका डिटेल्स वगैरह आएगा, फिर ही उसके बाद ही कर सकते हो। यहाँ पे प्रोसेस वगैरह दे दिया गया है। क्या इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह कुछ इसमें मेंशन किया गया है, नहीं किया गया है, तो NOTIFICATION में वो भी देख लेते हैं। तो अभी तक हमें कोई डेट तो नहीं दिखा है, यहाँ पे भी कोई डेट नहीं दिखा है। यहाँ पे एक सिलेबस, सिलेबस आप देख सकते हो, सिलेबस क्या क्या है वो देख लो एक बार। तो यहाँ पे सिलेबस जब आप देखोगे तो आपको यहाँ पे प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन होगा। प्रीलिम्स तीन, तीन फॉर्मेट में हो इसका एग्जामिनेशन होने वाला है। प्रीलिम्स होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। उसके बाद आपका मेंस एग्जामिनेशन होगा जो रिटन होगा, और उसके बाद आपका पर्सनालिटी टेस्ट होगा, ठीक है ना। सारे के नंबर यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे हिंदी होगा डेढ़ सौ नंबर का, एसे होगा डेढ़ सौ नंबर का, जीएस पेपर वन होगा दो सौ नंबर का, जीएस पेपर सेकंड होगा दो सौ नंबर का, उसके बाद थ्री होगा दो सौ नंबर का, फोर्थ होगा दो सौ नंबर का, फिफ्थ होगा दो सौ नंबर का और सिक्स्थ होगा दो सौ नंबर का, ठीक है ना। तो यहाँ से पेपर फर्स्ट से लेकर के पेपर छः यहाँ पे देना है, उसके बाद ऐसे देना है, फिर हिंदी का एग्जामिनेशन देना है। तो ये आपका मेंस का पैटर्न रहा है। फिर यहाँ पे देखो तो प्रीलिम्स का आपका दिया गया है कि जो क्वेश्चन होंगे वो यहाँ पे सारे क्वेश्चंस के वगैरह के बारे में बात किया गया है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसके ऊपर बातचीत कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि जो सेकेंड पेपर है उसमें आपका तैंतीस परसेंट मार्क्स आना तय है, ठीक है ना। मतलब कि उतना मार्क्स आएगा तभी आप पास माने जाओगे, क्योंकि तैंतीस परसेंट इसका फिक्स कर दिया गया है, उससे ज़्यादा लाओगे तभी कुछ हो, तैंतीस परसेंट लाओ या उससे ज़्यादा लाओ तब आप पास करोगे, उससे नीचे लाओगे तो कुछ नहीं हो सकता है। ये मैंडेटरी है, ये दोनों पेपरों में आपका अपीयर होना वो मैंडेटरी है। अगर दोनों पेपर में नहीं होते हो तो फिर तो क्या ही कहा जा सकता है, ठीक है ना। फिर उसके यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे देखो पर्सनालिटी टेस्ट के बारे में दिया गया है, जिस पर जो सेकेंड है, फर्स्ट है, माफ करना फर्स्ट है, वो दो सौ नंबर का होगा और सारे सिलेबस के ऊपर यहाँ पे डिटेल्स में बातचीत किया गया है, जिस पर सेकेंड में यहाँ पे पूरा सब्जेक्ट दिया गया है, ठीक है ना। उसके बाद एसे का पूरा सब्जेक्ट का यहाँ पे दिया गया है, तो सारे यहाँ पे आपका जनरल स्टडीज सेकेंड का दिया गया है, फिफ्थ का दिया गया है, तो सब यहाँ पे आपका सिलेबस वगैरह दिया गया है, तो सिलेबस वगैरह एक बार देख लेना, ठीक है ना। अपेंडिक्स सिक्स में जो रूल दिए गए हैं वो एक बार रूल एक बार जरूर देख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल वगैरह है, रूल एंड रेगुलेशंस है जिसके ऊपर हमने बातचीत कर लिया है, ठीक है ना। और फाइनली ये है कि इसकी तैयारी कैसे करना है, इसके ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो में बातचीत करेंगे, लेकिन सिलेबस वगैरह यहाँ पे सब कुछ मेंशन है, फॉर्म के वगैरह कैसे भरना है सब कुछ मैंने आपसे बातचीत कर लिया है। इसके अलावा यहाँ पे थोड़ा सा एक सैंपल कॉपी हम डाउनलोड करके देखते हैं, तो सैंपल कॉपी में वही है जो बातें मैंने आपसे पहले बातचीत किया था, वही सारी बातें कही गई है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होंगी और आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर कीजिएगा। इसके अलावा कोई डाउट बच जाए, कोई क्वेश्चन रह जाए तो जरूर पूछ लीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और लास्ट में happy new year guys and all the best.